आप सभी को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएँ और आप सभी के जीवन में माता रानी की कृपा बनी रहे और आपका जीवन सुखमय हो। इसी कामना के साथ जो है आज का मैं अपना वीडियो स्टार्ट करूँगी। और इसमें मैंने शमी के पेड़ के बारे में बताया है, पूरा वीडियो आप देखें, क्योंकि इसमें एक स्पेशल डे है जो बिल्कुल पास आ गया है और उस दिन जो आप अगर शमी का वृक्ष लगाते हैं तो अति उत्तम और फलदायी होता है, क्योंकि भगवान राम के द्वारा भी इसकी पूजा जो है रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए की गई थी। उन्होंने भी भगवान राम ने इसकी सर्वप्रथम पूजा की थी। तो इस प्लांट का जो है एक विशेष महत्व है, किस दिन लगाना चाहिए, इसका वास्तु महत्व का है, क्या है और किस दिशा में इसे लगाना चाहिए, इस वीडियो में जो है हम इसी के बारे में जो है बात करेंगे। शमी शम्यते पापम शमी शत्रु विनाशिनी अर्जुनस्य धनुर्धारी रामस्य प्रियदर्शिनी। करिष्यमाण यात्रा यथा कालम सुखम मया तत्र निर्विघ्न कर्तृत्वं भव श्री राम पूजिता। हे शमी, आप पापों को क्षय करने वाले हैं, दुश्मनों को पराजित करने वाले हैं। आप अर्जुन का धनुष धारण करते हैं और श्री राम को प्रिय हैं। जिस तरह राम ने आपकी पूजा की, मैं भी करती हूँ। मेरी विजय के रास्ते में आने वाले सभी बाधाओं से दूर करके उसे सुखमय बना दीजिए। Hello friends, welcome to my YouTube channel Manita kitchen gardening. और ये देखिए, मैं आज जो है आपको शमी का प्लांट दिखा रही हूँ। काफ़ी दिनों से मेरी लग रहा था कि मैं इस प्लांट का वीडियो डालूँ, बट मैं थोड़ा वेट कर रही थी, क्योंकि ये जो हमारे नवरात्रि स्टार्ट होने वाले हैं उस समय ये इसका सबसे विशेष महत्व है कि इस प्लांट को अगर आपने अभी तक नहीं लगाया है तो अब इस आप प्लांट को आप विजयदशमी के दिन लगाइए, क्योंकि सबसे ज़्यादा शुभ दिन जो है विजयदशमी का दिन माना जाता है इस प्लांट को लगाने के लिए। और देखिए, वैसे तो आप इस प्लांट को अगर आप लगाना चाहते हैं तो शनिवार के दिन लगा सकते हैं इस प्लांट को, बट ये समय जो ऐसा है कि विजयदशमी आने वाली है और सबसे शुभ दिन अगर शमी के लिए है तो वो है विजयदशमी। और देखिए, शमी के प्लांट को सभी जानते हैं, बहुत सारे नामों से भी जानते हैं। आपने अक्सर गाँव में देखा होगा जाटी के नाम से, खेजड़ी के नाम से। काफ़ी एक जो है विशाल वृक्ष का रूप ये ले लेता है ये जो प्लांट है। और देखिए, मैंने आज इसकी जो है बिल्कुल प्रूनिंग कर दी थी, क्योंकि ये हम पॉट में ग्रो करते हैं। देखिए, मेरी एक इस तरीके से जो है ये बकेट लगी हुई है। मैंने इसके लिए जो है काफ़ी बड़ा पॉट लिया, क्योंकि मेरा ये प्लांट प्लांट काफ़ी बड़ा हो गया था और मैंने इसकी काफ़ी प्रूनिंग करके मैं इसे हर साल जो है मेंटेन करती हूँ आफ्टर रेन जो होता है। और शनि के बारे में अगर मैं बात करूँ तो शमी के बारे में, शमी से रिलेटेड ही है, यानी कि शनि भगवान का प्रिय है। अगर हम नवग्रह की बात करते हैं तो उसमें जो है शमी को हम शनि भगवान से जोड़कर देखते हैं। तो अगर विशेष कृपा पाने के लिए शनि भगवान की, तो इस विजयदशमी आप इस प्लांट को लगाएं। और इस प्लांट को बहुत आसानी के साथ आप ग्रो कर सकते हैं, आसानी से गमले में ग्रो हो सकता है। और देखिए, इसको कुछ थोड़ा सा हमें ध्यान रखना होता है कि हम इसको किस दिशा में लगाएँ और इसको ताकि हमें पूरी तरह से इसका जो है फ़ायदा मिले और शनिवार के दिन इसकी विशेष पूजा की जाती है और विजयदशमी के दिन अगर आप इस प्लांट को लगाते हैं तो आप पूजा करें इसकी। और ये देखिए शमी के लिए अगर बात की जाए तो ये जो है गणेश भगवान और भगवान शंकर को भी विशेष प्रिय है। देखिए इसकी जो ये लीव्स होती हैं, ये लीव्स भगवान शिव जी को, अगर आपके पास बेल पत्र नहीं है तो आप इन पत्तियों को भी भगवान शिव जी को चढ़ा सकते हैं। गणेश जी को भी जो है ये पत्तियाँ चढ़ाई जाती हैं शमी की। और इसमें बहुत खूबसूरत से जो है जब प्लांट आपके थोड़ा सा ग्रोथ हो जाएगा, एक साल के लगभग पुराना हो जाता है तो इसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाती है। मेरी देखिए इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई थी, मेरा इसमें काफ़ी बड़ा प्लांट में अगर बात करूँ तो काफ़ी बड़ा हो गया था, बट विंटर में थोड़ा ख़राब हो गया था तो देखिए उसकी रूट के पास से ये फिर से ग्रोथ स्टार्ट कर देता है। तो शमी के पेड़ के लिए अगर हम सॉइल की बात करें तो इसके लिए नॉर्मल सॉइल में आप इसको लगा सकते हैं, कोई विशेष जो है सॉइल की इसको ज़रूरत नहीं होती है, यानी कि आप फिफ्टी परसेंट अपनी गार्डन सॉइल को रखिए और इसमें बात करूँ तो थर्टी परसेंट के लगभग आप इसमें जो है डस्ट को शामिल कर दीजिए, ताकि जब हम पॉट में ग्रो कर रहे हैं, इसलिए मैं इस चीज़ को फर्स्ट रिक्वायरमेंट करती हूँ कि पॉट में ग्रो करें तो आप डस्ट की मात्रा को अच्छा से उसमें रखें और ट्वेंटी परसेंट के आसपास जो है उसमें कंपोस्ट अच्छे से मिला दीजिए, थोड़ा सा फंजीसाइड और थोड़ा सा उसके अंदर जो है आप नीम केक का पाउडर भी मिक्स कर दीजिए। एक बार आपके ये सॉइल मिक्सचर तैयार हो जाएगा, विशेष तौर से ड्रेनेज, क्योंकि ये प्लांट जो है बार बार से इसको शिफ्टिंग नहीं की जाती है, ख़राब हो जाता है, इसलिए आप पहले से इसका जो है पॉट का साइज़ थोड़ा अच्छा रखें, क्योंकि अच्छी ग्रोथ गेन करता है ये प्लांट। इसलिए इसके आप जो है नीचे की जो लेयर है उसको आप एक लेयर अच्छे से उसमें होल करें, क्योंकि आप पॉट में ग्रो कर रहे हैं तो आपका ड्रेनेज सिस्टम बेस्ट होना चाहिए। और उसके चारों तरफ जो है आप ठिकरी की एक लेयर लगा दें ताकि रूट रॉट की प्रॉब्लम ना हो पाए। मैं इसीलिए फर्स्ट आप सभी लोगों को बोलती हूँ कि नीचे अगर आप एक ठिकरी की लेयर लगाते हैं तो सॉइल में जो है फिर रूट रॉट की प्रॉब्लम इस प्लांट को नहीं आती है। अगर इस प्लांट को कोई ख़राब करता है या कोई किसी कारण से ख़राब होता है तो और वाटरिंग से ख़राब हो जाता है। इसकी बात करूँ पानी की या वाटरिंग की बात करूँ तो इसे आपने एक बार वाटरिंग कर दी, उसके बाद इसकी अपर लेयर जब सूख जाती है तभी आप वाटरिंग करें। इसे बहुत ज़्यादा वाटरिंग पसंद नहीं है। अब गर्मियों के दिनों में जो है इसको थोड़ा वाटरिंग का ध्यान रखें, बट इससे ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे रेनी सीज़न में अगर बहुत कंटिन्यूस आपके यहाँ बारिश हो रही है तब आप इसे थोड़ी सी ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ पर पानी थोड़ा कम इस प्लांट को लगे। और अगर आपका ड्रेनेज सिस्टम बेस्ट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर इसका बेस्ट ड्रेनेज सिस्टम किसी भी प्लांट को अगर पॉट का है तो वो प्लांट ख़राब नहीं होता है। और देखिए अगर इसकी लाइट की बात की जाए तो आपके जहाँ फुल सनलाइट आती है आप इस प्लांट को वहीं ग्रो करें, यानी कि ये सन लविंग प्लांट है। और विंटर इसका डोरमेंसी पीरियड होता है, तो इसलिए विंटर में इसका थोड़ा सा स्पेशली ध्यान रखें, इसे ऐसी जगह रखें जहाँ इसे प्रॉपर सनलाइट मिल सके। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा स्पेशल। अगर शमी के पेड़ की बात की जाए तो ये एक डेजर्ट एरिया का प्लांट है और आप डेजर्ट के प्लांट को समझ सकते हो, उसे फुल सनलाइट, कम वाटरिंग और प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम होना उसका बहुत ज़रूरी है। और अगर इसमें मैं इसकी जो बात करूँ इसकी जो है ये थार के जो मरुस्थल होते हैं वहाँ पर ये ज़्यादा पाया। जो शमी का बॉटनिकल नेम है वो प्रोसोप्सिस सिनेरेरिया है और मीमोसेसी कुल का जो है ये प्लांट है और इसका जो ये यूएई वगैरह जो है वहाँ का नेशनल प्लांट है, ये ट्री है और इसे फुल आप जो है सनलाइट में रखें। अगर अब मैं इसकी बात करती हूँ कि इसे कहाँ आपको लगाना चाहिए, इस प्लांट को लगाने का भी एक विशेष महत्व है। लोग इसे जो है घर के बाहर अपने मुख्य द्वार पर लगाते हैं, यानी कि आप जैसे ही अपने घर से बाहर निकलते हैं तो आपकी जो साइड हो, गेट से जैसे ही बाहर निकलते हैं तो आपके दाएँ तरफ जो है शमी का वृक्ष होना चाहिए, यानी कि जैसे निकलते हैं। और इसे घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए, यानी कि शमी के वृक्ष को घर के अंदर नहीं लगाया जाता है। अब देखिए जैसे जिनके यहाँ बालकनी होती है तो वो बालकनी में लगा सकते हैं, और जैसे जिनके यहाँ छत है, टेरेस है, जैसे मेरे यहाँ टेरेस है तो मैंने अपने टेरेस पर इसे लगाया हुआ है। टेरेस पर जो है लगाने के लिए इसकी जो है थोड़ी सी आप दिशा का ध्यान रखें। इसे ईशान कोण में लगाया जाता है, पूर्व दिशा में लगा सकते हैं। वैसे तो दक्षिण दिशा में भी लगाया जाता है, परंतु वहाँ धूप की थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो आप इसे सीधा सा है जहाँ पर और प्लांट हम रखते हैं होली प्लांट्स को, इसे पूर्व दिशा में और ईशान जो कोण है उसमें आप इसे लगाएं तो आपको अच्छा इसका फल जो है मिलता है। और अगर मैं इसकी बात करूं तो ये ऐसा नहीं है कि इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी इस प्लांट की बहुत ज़्यादा है, यानी कि जितने भी हमारे होली प्लांट्स हैं उनकी मेडिकल जो जितनी भी मेडिसिन प्रॉपर्टीज़ होती हैं बहुत ज़्यादा होती है। और शनि भगवान को अत्यंत प्रिय पौधा है, उनकी विशेष कृपा पाने के लिए आप इस पौधे को इस बार विजयदशमी पर, मैं इसका वीडियो पहले ही अपलोड करने वाली थी, बट मुझे लगा कि नहीं, मैं इसको एक स्पेशल डे पर इसको वीडियो डालने की मेरी इच्छा थी, इसलिए मैंने नहीं डाला। और देखिए मैंने जो है इस प्लांट की कटिंग की थी, तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर जो है लगा दिया है, थोड़ा थोड़ा फंजीसाइड लगा दिए। जहाँ से आप कटिंग करते हैं वहाँ पर देखिए फंजीसाइड लगा दीजिए इस तरीके से, ताकि आपकी ब्रांचेज नहीं सूखें। और इसमें अगर फर्टिलाइज़र की बात करूँ तो कोई बहुत विशेष फर्टिलाइज़र की इसको ज़रूरत नहीं होती, ओवर फर्टिलाइज़र से बिल्कुल ना करें। बीच बीच में जो है इसमें महीने में या डेढ़ महीने में एक बार आप इसमें कंपोस्ट डाल सकते हैं। और इसकी देखिए इसके अंदर जो है बस थोड़ा सा यही है कि आप इसका सन का ध्यान, लाइट का जो है प्रॉपर इसका जो है ध्यान रखें आप। और एक चीज़ और भी है कि इस प्लांट की आप प्रूनिंग करते रहें, क्योंकि ये एक वृक्ष है। अगर आपने इसकी प्रून गमले में अगर आप ग्रो कर रहे हैं और आपने इसकी कटिंग नहीं की तो बहुत ज़्यादा इसकी शेप ख़राब हो जाती है। देखिए बल्कि मुझे साल में एक बार नहीं, इसकी दो बार जो है कटिंग करनी पड़ती है। एक बार मैं फरवरी के स्टार्टिंग में इसकी कटिंग कर दी, अब इसका डोरमेंसी पीरियड भी यहाँ स्टार्ट होने वाला है, इसलिए मैंने पूरे प्लांट की जो है प्रूनिंग कर दी है, ताकि डिजीज़ भी कम लगती है और प्लांट रेस्टिंग पीरियड में भी जो रहता है। और इसके लिए आप पॉट का साइज़ भी सोलह इंची के आसपास रखें तो ज़्यादा, आप चाहे छोटे, आप जब फर्स्ट टाइम ग्रो करें तो छोटे में लगा सकते हैं, बट आप स्टार्टिंग में ही थोड़ा सा इसके लिए बड़ा पॉट ले लें तो बार बार रिपोर्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप इस विजयदशमी इस प्लांट को जो है लेकर आइए और इस बार भगवान शनि की कृपा पाइए, क्योंकि भगवान राम ने भी इसकी पूजा की थी और अर्जुन महाभारत काल में भी जो है इसका वर्णन मिलता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.